तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की Infranews. पहली खबर जो आ रही है वो है मुंबई के एमएमआरडीए से रिलेटेड या Mumbai metropolitan region development authority से रिलेटेड, जिन्होंने कुछ फुट ओवर ब्रिजेस बनाने के लिए टेंडर्स इनवाइट किए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो पहला फुट ओवर ब्रिज है वो कुर्ला रेलवे स्टेशन से लाइन टू बी तक बनाया जाएगा। इसके बाद में जो ये जो पुल होगा वो 470 मीटर का होगा। इसके बाद में एक पुल लाइन टू बी से कुर्ला ईस्ट से एलटीटी स्टेशन तक बनाया जाएगा, जो बेसिकली मेट्रो के स्टेशन को जो है एलटीटी या लोकमान्य तिलक टर्मिनस से कनेक्ट करेगा। और जो तीसरा पुल है वो existing Tilak Nagar railway station से एलटीटी तक कनेक्ट होगा। और फोर्थ ब्रिज जो है वो लाइन टू बी मेट्रो से तिलक नगर रेलवे स्टेशन तक कनेक्ट होने वाला है। तो तिलक नगर और लोकमान्य तिलक अलग अलग स्टेशन है, तो यहाँ पर मल्टीपल पुल है। वैसे अगर दोस्तों देखा जाए तो अगर प्लानिंग ढंग से की जाती है मेट्रोस की तो इतने लंबे लंबे 400-300 मीटर के पुलों की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन अब जो है रीजंस उसकी वजह से बनाए गए हैं मेट्रोज वगैरह थोड़े बहुत दूर, तो कनेक्शन फाइनली करने के लिए फुट ओवर ब्रिजेस बनाए जाने वाले हैं। अगली खबर दोस्तों और ये नागपुर मेट्रो से रिलेटेड, जिसके फेज टू की कंस्ट्रक्शन का जो कॉन्ट्रैक्ट है 10 स्टेशन बनाने का वो मिला है आरवीएनएल को या रेल विकास निगम लिमिटेड को। तो दोस्तों यहाँ पर ये लोएस्ट बिडर निकल कर आया है। तो नागपुर मेट्रो के सी सिक्स पैकेज के लिए 43.8 किलोमीटर का ये फेज टू प्रोजेक्ट जो है उसके अंदर का एक पैकेज है, जहाँ पर 10 एलिवेटेड स्टेशन इनको बनाने हैं। इंपॉर्टेंट अगर स्टेशन के बारे में हम बात करें यहाँ पर तो Prajapati square, Lokmanya Nagar, Hinga, Hinga bus station, PMC वगैरह यहाँ पे इंक्लूडेड है और 900 डेज की डेडलाइन है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है हमारे commerce and industry minister Piyush Goyal ji से रिलेटेड, जिन्होंने एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज लॉन्च की है जो कि है district master plan under Gati Shakti initiative. और बेसिकली यहाँ पर जो प्लानिंग का काइंड ऑफ आपको सकते हो पोर्टल है वो लॉन्च किया गया है, जो कि अभी 750 डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करेगा और 27 एस्पिरेंट डिस्ट्रिक्ट्स को स्पेसिफिकली कवर करेगा। अब दोस्तों ये बहुत ज्यादा मीडिया में आने वाली खबर नहीं है, लेकिन ये बहुत ज्यादा कॉन्सिक्वेंशियल होने वाली है। आप जानते हो कि हमारे देश के अंदर रोड बनने के बाद में याद आता है कि पाइप डालना है, उसके बाद में याद आता है कि बिजली गैस की लाइन डालनी है। तो गति शक्ति कहीं ना कहीं पे जो बड़े प्रोजेक्ट्स थे उनको बहुत ही ज्यादा स्ट्रीमलाइन कर रहा था। फॉर एग्जाम्पल अगर एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट प्रोजेक्ट बना रहा है तो सारे डिपार्टमेंट्स का कोऑर्डिनेशन वो जबरदस्ती करवाता, एक पोर्टल पे ही करवाता था, परमिशन देने के पहले ही जो है बाकी काम निपटाता था। इसकी वजह से अगर आपने ऑब्जर्वेशन भी की होंगी जो मैंने पर्सनली किए है, न्यू रोड प्रोजेक्ट जो बन रहे हैं वहां पर एक्चुअल में जो है स्टेप बाय स्टेप चीजें ढंग से की जा रही है। लेकिन ये जनरली बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए था। कुछ मुंबई दिल्ली जैसे शहर जो है वह एटलीस्ट अपने मेट्रोपॉलिटन रीजन के अंदर गति शक्ति का इस्तेमाल पहले ही कर रहे थे, लेकिन अब डिवीजन जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे किया गया है और ये पहले ही बताया गया था। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जितने भी प्रोजेक्ट्स बनेंगे छोटे छोटे गांव लेवल तक वो विद प्रॉपर प्लानिंग अब बनेंगे। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है union ministry of road transport and highway से रिलेटेड, जिन्होंने कहा कि वो स्टेप्स लेंगे ताकि उनको टेंजिबल रिजल्ट्स मिल पाए for the construction of package B of a four lane highway connecting Itanagar Assam. तो दोस्तों यहाँ पे जो पैकेज है वो पापू नाला से लेकर निजरुली के बीच का एक सेक्शन है जिसके लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, बहुत स्लो तरीके से काम यहाँ पे हो रहा था। यहाँ पर राज्यसभा एमपी के साथ में जो लोकल डीजी है उन्होंने एक मीटिंग की, प्रॉब्लम्स क्या है वो बताया, सर्वेस जो हुए थे उसके बारे में उन्होंने बताया, स्लो प्रोग्रेस के बारे में बातें कही और यहाँ पर जो भी दिक्कतें हैं उनको मिटाकर इन चीजों पर फोकस करके पैकेज बी को जल्द से जल्द कंप्लीट किया जाएगा, ये बोला गया है। साथ साथ ये भी कहा गया कि जो डिफॉल्टिंग कॉन्ट्रैक्टर है उसके ऊपर अप्रोप्रिएट एक्शन लिए जाएंगे। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है इंडिया के द्वारा बनाए जाने वाले एक कंसोर्टियम से रिलेटेड, जो कि एक state run port ventures company होगी जो बेसिकली अक्वायर और डेवलप करेगी फॉरेन टर्मिनल्स को to secure strategic and commercial interest globally. तो दोस्तों नाम इस कंपनी का होगा इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड, जो कि सागरमाला डेवलपमेंट को लिमिटेड के साथ में और, और Indian port rail and ropeway corporate वगैरह के साथ में मिलकर काम करेगी और ऑब्वियसली इंडियन मैरीटाइम बोर्ड का भी इसके अंदर भाग होगा। तो जो लोग जानते हैं चाइना जो है छोटे-छोटे देश के अंदर छोटी बड़ी चॉकलेट देकर जो है कई पोर्ट्स को एक्वायर कर चुके हैं। हम्बनटोटा पोर्ट हो गया, कुछ पोर्ट जो है बांग्लादेश के अंदर भी उन्होंने कोशिश की थी। तो यहाँ पर इंडिया के लिए भी जरूरी है कि कई देशों के हम पोर्ट्स जो है वहां पर बिजनेस इंटरेस्ट रखें। ऑब्वियसली कमर्शियल एक्टिविटी वहां पे होगी, लेकिन समय आने पर ये जियोपॉलिटिक्स में भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भूमिका निभा सकते हैं हमारे नेशनल सिक्योरिटी के लिए। इसके हिसाब से ये एक सरकारी बॉडी बनी है जो बाहरी देशों के अंदर के पोर्ट्स को एक्वायर करने का काम करेगी। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है इंडिया ने लॉन्च किए गए एक बड़े मिशन से रिलेटेड जो है नेशनल इलेक्ट्रिसिटी प्लान, जिसका मेन एम ये है कि 2030 तक जो हमारी एनर्जी कैपेसिटी बढ़ती हुई नीड्स वगैरह है उसके हिसाब से प्लानिंग करे और एम रखा गया है 500 gigawatt of installed renewable energy capacity तक पहुंचना साल 2030 तक और 600 गीगावाट तक पहुंचना 32 तक, यानी दो साल के अंदर और 100 ऐड करेंगे ऐसा उन्होंने बोला है। तो यहाँ पर अभी हम अगर बात करें तो बड़े-बड़े जो नए प्रोजेक्ट्स बनेंगे वहां पे बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम्स भी कुछ जगह पे बनाने वाले हैं और पंप स्टोरेज प्लांट्स भी बनाने वाले हैं। ऑलरेडी वैसे कुछ प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। पंप स्टोरेज महाराष्ट्र में जो है बड़े लेवल पर टेंडर्स इन्वाइट किए गए हैं जो कि 47 गीगावाट के हैं, 31 गीगावाट के हैं और जो कोस्टल सिटीज है वहां पर hydrogen and green ammonia manufacturing hubs भी बनाई जाने वाली है जो एज एनर्जी इस्तेमाल हो सकेगी। मुंद्रा, कांडला, गोपालपुर, पारादीप, टूटीकोरिन, विशाखापट्टनम, मंगलुरु, इन जगहों पे यहाँ पे काम होगा एनर्जी के अलग-अलग चीजों को बनाने के लिए। और यहाँ पे क्रॉस बॉर्डर कनेक्शंस की भी बात की गई है नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश और श्रीलंका के साथ में, और maybe in future potential interconnections with Saudi Arabia and UAE भी यहाँ पर लिखा गया है। तो जो हमने एक इनिशिएटिव रखा था कुछ साल पहले ग्लोबल सोलर अलायंस का, यहाँ पे सरकार जो है अपने आप को लीड करने की कोशिश कर रही है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है एलडीए चीफ इंजीनियर से रिलेटेड जो कि लखनऊ के है और इन्होंने कहा है कि जो कई सालों से स्टॉल्ड प्रोजेक्ट्स है कंस्ट्रक्शन के उनको जो है अभी आगे बढ़ाया जाएगा और स्पेशली अभी जेपीएनआईसी प्रोजेक्ट की बात हो रही है। तो दोस्तों बेसिकली जेपीआईसी यानी जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल सेंटर के नाम से kind of convention centre plus mixed use centre बनाने का काम बहुत लंबे समय से लखनऊ में चल रहा है, 2014 से चल रहा है, जो कि 20 एकड़ में फैला हुआ 800 करोड़ से ज्यादा की वैल्यू का एक ऐसा प्रोजेक्ट है जहाँ पर एक इंटरनेशनल लेवल का sporting and recreational arena, racing pool, diving pool, multipurpose sports courts, tennis वगैरह के स्क्वैश कोर्ट्स, 2000 लोगों का एक ऑडिटोरियम, बड़े इवेंट्स को रखने के लिए जगह, बैंक्वेट्स वगैरह जो है बनाए गए थे, सेमिनार हॉल्स बनाए जाने थे। तो ये काम अटका पड़ा था, लेकिन इसके ऊपर अब काम वापस शुरू किया जाने वाला है। अगली खबर दोस्तों और ये जर्मन कंपनी फ्रूडनबर्ग ग्रुप से रिलेटेड, जिन्होंने अपने इंडिया ऑपरेशंस को एक्सपांड किया है, जिसके लिए ने दो कटिंग एज मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स को ओपन किया है, जो कि है मोरिंगना पंजाब के अंदर। चालीस हजार सात सौ स्क्वायर मीटर के प्लांट है, ऑपरेट किए जाएंगे फ्रूडनबर्ग एनओके इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा, जो इनकी सब्सिडरी है, और साथ साथ वाइब्रो अकूस्टिक इंडिया के द्वारा भी। तो बेसिकली ये इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी बढ़ाने का काम कर रहे हैं। 42 मिलियन पाउंड्स की ये इन्वेस्टमेंट है जो कि इन्होंने की है। आज के अस्पिटी सवाल के बारे में बात करें तो कार्तिकेय मोटवानी पूछते हैं, ब्रो धारावी रिडेवलपमेंट प्रोजेक्ट में कंस्ट्रक्शन कब चालू होगा और कंप्लीशन डेट क्या डिसाइड है? पहली बात तो देखो यार, धारावी रिडेवलपमेंट प्रोजेक्ट है ना, मेरे हिसाब से 15 साल के आसपास का टाइम लाइन गिन के चलिए, अगर गवर्नमेंट स्टेबिलिटी रहती है तो, वरना ये बहुत ज्यादा लंबे समय तक डिले होने वाला है, 10-12 साल तक। बात करें कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की तो एक्चुअल धारावी में तो अभी कहीं तोड़फोड़ नहीं हुई है, लेकिन कुछ टेम्पररी हाउसिंग शेल्टर्स वगैरह बनाने हैं, ट्रांजिट कैंप्स बनाने हैं। धारावी में जब काम चलेगा तो जो लोग एलिजिबल है उनको टेम्पररी तो कहीं ना कहीं रहने की जगह जरूरत पड़ेगी ना, तो उनके लिए एक रेलवे की जमीन थे जहाँ पे कैंप्स बनाए जाने हैं, उसके कंस्ट्रक्शन का भूमि पूजन हो चुका है, उसका कंस्ट्रक्शन चालू हो गया है। धारावी में करंटली सर्वेइंग का काम चल रहा है। अडानी के जो कंडीशंस थी कि जो धारावी के अंदर इनएलिजिबल लोग हैं, जिसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ डिटेल्ड की क्या है पूरा धारावी डेवलपमेंट का झगड़ा, तो उसके अंदर जो इनएलिजिबल लोग हैं उसके लिए जो जमीन दी जाने वाली है अडानी ग्रुप को, वो मुंबई के बहुत कोनों में दी जा चुकी है। अराउंड 900 एकर्स की जमीन जो है वो बांटने की बात चल रही है। तो यहाँ पर बहुत इश्यूज चल रहे हैं फिलहाल प्रोजेक्ट के अंदर, लेकिन जिस हिसाब से प्रोजेक्ट का काम हो रहा है, पहली बार आफ्टर 1999 जो है धारावी रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट इतने लेवल तक पहुंचा है, वरना इसके पहले जो है मोर देन 10 टाइम्स टेंडर्स आना जाना, कुछ होना नहीं उसके बाद में, वैसे टाइप की चीजें बहुत हो चुकी है धारावी के साथ में। अभी इस बार एटलीस्ट काम शुरू हुआ है, और अगर एक बार काम शुरू हो गया है स्पेशली सर्वे के बाद में अगर एक बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन शुरू हो गया तो आगे प्रोजेक्ट बाद में तेजी से बढ़ेगा, लेकिन वो होने के लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और जो कंडीशंस वगैरह है वो ठीक होना जरूरी है। उम्मीद करता हूँ आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपके पास कोई सवाल है आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो। अगर आपको कोई न्यूज सबमिट करनी है तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी। मिलेंगे अगले वीडियो में।